इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं कि हम अपने एंड्रोइड फोन में वाइफाई में यूज मोबाइल डेटा टू इस बूस्टी स्पीड को कैसी ओन कर सकते हैं तो अगर आप जहनना चाहते हैं तो वीडियो को आप पूरत देखेगा और यह करता क्या है यह भी आपको बताऊंगा तो दिहान सा आप इस वीडियो को देखेगा लाइक कर दीजेगा इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजेगा तो सबसे पहले हम बात कर और Wi-Fi में जाने के बाद आपको यहां पर Wi-Fi Assistant में जाना पड़ेगा तो Wi-Fi Assistant में भी चलते हैं हम और Wi-Fi Assistant में जाने के बाद थोड़े सी निचे जाएंगे तो Smart Network में आपको यहां पर Use Mobile Data to Boost Speed यहां पर यह वाला option दिखाए दे जाता है तो यह बूश्ट करता है आपके speed को speed connection को जब आप Wi-Fi से आपका Wi-Fi पूर रहता है मतलब कि आपका mobile data यहां पर speed boost करेगा और आपके connection के साथ तो इसको जैसे आप own करेंगे तो यहां पर यह स्टार्ट हो जाएगा और इसकी कुछ conditions वगयरा आपको दिख जाएगी custom apps या फिर recommended apps वो आप यहां पर select कर सकते हैं custom app पर आप लगाते हैं तो यहां पर according जो होगा Wi-Fi के या फिर आपके बहुत सारी जो एप होंगी वो यहां पर selected होने के लिए start हो जाएगी आपको इसी भी applications को यहां से start कर सकते हैं या customs जो होती है वो जो recommended होती है उन पर ही करें और यहां पर speed mode जो होता है speed boost mode यहां पर full कर दीजिए या फिर यहां पर यह automatically रहने दीजिए तो यह process रहता है इसका अगर यहां पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को subscribe भी कर दीजिएगा